वेल्कम एन हलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप लोग आई होप बहुत अच्छे हैं बेटा आज के इस वीडियो में आपका जो टॉपिक है वो हिंदी बेश्ड है ओके आज हम हिंदी टॉपिक पर तर्चा करेंगे कख्षा कारे आप लोग हैडिंग राइट करेंगे डेट आप लोग क्या राइट करेंगे वर्क की हैडिंग ओके वर्क की हैडिंग क्या है आपके रीट कर लीजें अचर अक्षर को सही चित्र से मिलाओ बेटा अच्छा आप लोग यह सोच रहे हो कि मैं इसको रीट कर लेती है है आप लोग भी रीट कर सकते हो कैसे चलिए देखें जोटा अक्षर क्या होता को को स ह में बड़ी की मात्रा है तो क्या हो जाएगा ही स ही अक्षर को स ही ची चोटी की मात्रा है यहां बड़ी की थी यह चोटी की है मामा में चोटी की मात्रा है तो क्या हो जाएगा मी ला ओ मिलाओ अक्षर को सही चित्र से मिलाओ आपको हेडिंग रीट करके ही समझ में आ गया होगा क्या करना है कुछ अक्षर यहां पर नीचे दिये गए है अभी आप लोग देखिएगा और चित्र दिये गए है अक्षर को सही चित्र से मिलाना है ओके लुक एट है देखिए इधर चित्र है इधर आपके चित्र है इन अक्षरों को सही चित्र से मिलाना होगा clear, अब देखे, read करेंगे कैसे, यहाँ पर क्या है, ऐसे, ऐनक, ऐनक means होता है, चश्मा, ऐनक means क्या होता है, चश्मा, तो आप बताए, ऐनक कौन सा है, यह ऐनक है, नहीं, यह ऐनक है, चश्मा लग रहा है न आपको, तो ऐनक को ऐनक से match करेंगे, ओके, ऐनक को, ऐनक से match करेंगे, clearly, ऐसे, बिला देंगे, यह हमारा, complete हो गया, next आपका है, कौन साक्षर है, अंक से, अंगूर, अंक से, अंगूर, अच्छा, अंगूर आपको कहीं दिख रहा है, यहाँ बने हुए, yes, that's very good, यह आपके, अंगूर बने है, यह अंग है, अब अंगूर से, ऐसे, match कर देना है, next आपका है, यह कौन साक्षर है, कौन साक्षर है, 6, okay, 6 से, होता है, छाता, यह फिर 6 से, छतरी, आप लोग देख रहें न, यहाँ पर, 6 से, छाता को आप लोग, ऐसे match कर देंगे, clear, फिर आपका है, न, कौन साक्षर है, न, न, न से क्या होता है, नल, न आपको दिखी रहा होगा, फिर फिर पिच्छर है, वो नल की है, तो न को, नल से, हम लोग, match कर देंगे, ले जाके, ऐसे, okay, यह हो गया, न से, नल से match कर दिया, next आपका है, म, कौन साक्षर है, म, मा से क्या होता है, मा से, मचली, मचली आपको दिख रही है, मचली को, हमने मा से, मैच कर दिया, ऐसे, clear, इतना समझ में आ गया है, सबको, जो अक्षर दिया है, उससे, जो पिक्चर होता है, उसको match कर देना है, clearly, और यह आपका work, complete हो जाएगा, एक चीज़ और ध्यान रखने है, आपको क्या रखनी है, कि, line से चलेंग होगे, और अगर आप अक्षर से मैच कर देंगे, तो सारे पिक्चर खुद बखुद मैच हो जाएंगे, clear, आपको line से चलना है, पहला अक्षर देखना है, फिर second one, third one, fourth one, इस तरीके से, नीचे तक आपको आना है, and सारे पिक्चर से उसको match कर देना है, clear हो गया ना, पिक् पिक्षर हो, जितने आपने learn की हैं, कर पाएंगे, okay, and heading reading आप लोग अच्छे से सीखेंगे, कख्षागार heading right करेंगे, heading यहां से right करेंगे, and कैसे करेंगे, यवा कैसे करेंगे, clear हो गया ना सबको, और practice करते रहेंगे, word माला आप लोग learn कर लिजे, आह से, आहा तक पहले स् वेंजन learn करेंगे, clear है ना इतना सबको, सारा कुछ learn करना है, and day by day, रोज practice करते जाना है, रफ कॉपी पर, okay, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, बाई बाई